आपको बता दें, पांच साल की सजा और 60 लाख रुपए का जुर्माना लगा है लालू यादव जी के ऊपर। 140 करोड़ रुपए का chara ghotala किया गया था इनकी सत्ता में। सीबीआई की जांच में बताया गया था, जब ये वित्त मंत्री और मुख्यमंत्री थे तो इनके नाक के नीचे से ये सब हो रहा था, यानी सारी चीजों की जानकारी लालू यादव जी को थी और इसी के आरोप में आज आरोप सिद्ध हो चुका है और उनको पांच साल की सजा और हो चुकी है। जरा हम बात कर लेते हैं कि लगभग कितने लोग इसमें शामिल थे, तो हमारे पास जो आंकड़ा हम आपको बता देते हैं। आपको बता दें, अब तक 170 आरोपी इसमें शामिल थे, जिसमें 55 लोगों की मौत हो चुकी है, सात सरकारी गवाह बन चुके हैं। अब सरकारी गवाह क्यों बनते हैं, जरा हम इस पे भी बात कर लेते हैं। सरकारी गवाह बनना यानी कि अपनी सजा कम करवाना। आप सरकार की मदद कर रहे हैं, इसलिए सरकार आपको थोड़ी छूट दे देती है और आपकी सजा कम करती है। दो लोगों ने अपना गुनाह कबूल कर लिया है, यानी कि ना वकीलों के झंझट, ना डेट की कंजिश, ना ही जज का फैसला, ना ही कोई सबूत के आधार पर उन्होंने अपना अपने आप को कानून के हवाले कर दिया और उन्होंने अपना गुनाह कबूल कर लिया दो आरोपियों ने। छह अभी भी फरार हैं, यानी कि पुलिस की गिरफ्त से बाहर हैं अभी भी छह लोग। इसके बाद आपको बता दें कि निन्यानवे आरोपी बचे थे, जिसमें से 24 को बरी कर दिया गया है सरकार ने, यानी सबूत नहीं मिला तो इसलिए आपको बरी कर दिया गया। पिछहत्तर को दोषी करार कर दिया गया, जिसमें एक लालू जी भी शामिल हैं। सारे मामलों को मिलाकर 14 साल की कुल सजा लालू यादव जी को हो चुकी है और 60 लाख रुपए जुर्माना दिया गया है, जो सरकार को लालू यादव जी को देना है। थोड़ा समझते हैं कि वकील क्या कह रहे हैं इस पे। वकील का कहना है कि अभी तो उन्हें बेल नहीं मिल सकती है और बेल के लिए अर्जी डाल दी गई है, आने वाले वक्त में उन्हें बेल मिल जाएगी। हाँ ठीक है। आपको बता दें, लालू यादव की उम्र तिहत्तर साल हो चुकी है। इस उम्र में लोगों का स्वास्थ्य भी ठीक नहीं रहता। वकील इसका हवाला लगातार देते हुए बेल करवाते रहते हैं। समझने वाली बात है कि कानून काफ़ी दिनों बाद इनको ये सज़ा दे पाए, क्योंकि सिद्ध अभी हुआ है। आपको क्या लगता है कि क्या कानून ने सज़ा देने में काफ़ी देर करी है या फिर लालू जी को जो सज़ा मिली है वो ठीक मिली है? अपनी राय जरूर हमें रखें और और भी अपडेट्स के लिए बने रहें Outhum News के साथ। धन्यवाद।